नमस्कार, मैं हूं तन्मय गुप्ता। KIDS ACTIVITY में आपका स्वागत है। आज मैं बताने जा रहा हूँ स्कूल में कहानी कैसे सुनाते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. अगर कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक करिए एंड शेयर करिए। चलिए आदरणीय प्रधानाचार्य जी, अध्यापिका जी एवं मेरे प्रिय सहपाठियों, मेरा आप सभी को नमस्कार।
स्टार्ट करते हैं।
मैं हूँ तन्मय गुप्ता, मैं कक्षा प्रथम का छात्र हूँ। मैं आप सभी के समक्ष एक कहानी प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। बात एक बहुत बड़ा सा हाथी था, उसका कोई मित्र नहीं था। वह मित्र की तलाश में जंगल में गया। उसे रास्ते में एक चूहा मिला। उसने कहा, चूहे, नन्हे और प्यारे से चूहे, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? चूहे ने कहा, अगर खेलते खेलते तुमने मेरे ऊपर पैर रखा तो मैं तो मर ही जाऊंगा, इसलिए मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हारा मित्र नहीं बनूंगा। हाथी दुखी हुआ और आगे की ओर चल पड़ा। उसने रास्ते में एक लोमड़ी देखी। उसने लोमड़ी से कहा, लोमड़ी क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? लोमड़ी ने कहा, अगर मैं मांस खाती हूँ और तुम पत्ते खाते हो, इसलिए मैं तुमसे दोस्ती नहीं करूँगी, मुझे माफ़ करना। हाथी फिर से दुखी हुआ और आगे की ओर चल पड़ा। उसने रास्ते में एक खरगोश देखा। उसने खरगोश से बोला, खरगोश खरगोश क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? खरगोश बोला, अगर खेलते खेलते तुमने मेरे घर, घर पे पैर रख दिया तो मेरा घर तो टूट ही जाएगा, तो फिर मैं कहाँ रहूँगा, इसलिए मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बनूंगा। हाथी बहुत दुखी हुआ। रात हो गई थी और हाथी घर जाकर सो गया। सुबह हुई, वो फिर से गया जंगल में। उसने देखा सारे जानवर इधर उधर भाग रहे थे। उसने एक लोमड़ी से पूछा, लोमड़ी ये सारे जानवर इधर उधर क्यों भाग रहे हैं? लोमड़ी ने कहा, एक खूंखार शेर आ गया है, वो सबको खा जाएगा। अचानक झाड़ियों के पीछे से हाथी के, शेर के धाड़ने की आवाज़ आई और अचानक से शेर, शेर, शेर हाथी के सामने आ गया। हाथी को बहुत गुस्सा आया और हाथी ने शेर की गर्दन अपनी सूंड से लपेटी और घुमा घुमा के उसको दूर फेंक दिया और शेर भाग गया और सारे जानवर निकले और हाथी के लिए तालियां बजाईं और हाथी से कहा, क्या तुम हमारे दोस्त बनोगे, दोस्त बनोगे? हाथी बहुत खुश हुआ। शिक्षा, अच्छा और सच्चा मित्र वही होता है जो मुसीबतों में काम आता है। आपका दिन धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।